नमस्कार, मैं रितिका, आप देख रहे हैं the pamphlet. Twitter ने बीबीसी पर सरकार द्वारा पोषित यानी गवर्नमेंट फंडेड मीडिया का ठप्पा लगा दिया है। कुछ ही दिनों पहले Twitter पे ये ठप्पा कुछ और मीडिया एजेंसीज पर भी लगाया गया था। इनमें प्रमुख है American broadcaster National Public Radio NPR, जो कि खुद को इंडिपेंडेंट और नॉन प्रॉफिट मीडिया ऑर्गेनाइजेशन कहता है। Twitter पर अपना राज जमाने के बाद मस्क खुद को इंडिपेंडेंट कहने वाले मीडिया चैनल्स के मज़े ले रहे हैं और उन्हें ये एहसास करवा रहे हैं कि वो कितने इंडिपेंडेंट हैं। अब इस वजह से हर दिन Twitter पर नए एक विवाद पैदा होता रहता है। वैसे ही पिछले शनिवार Twitter ने चाइना के शिन्हुआ न्यूज़ एजेंसी पर चाइना स्टेट अफिलिएटेड मीडिया और रशिया टुडे पर रशिया स्टेट अफिलिएटेड मीडिया का भी लेबल लगा दिया था। अब बारी थी बीबीसी की, यानी ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन। वही बीबीसी जिसने पिछले कुछ महीनों में भारत की राजनीति में अपनी नाक घुसाने के लिए प्रोपेगेंडा डॉक्यूमेंट्री भी बनाई थी। अब Twitter ने बीबीसी पर जो ये ठप्पा लगाया है, उसके जवाब में बीबीसी ने एक पोस्ट डाला जिसमें उसने लिखा कि Twitter Elon Musk की पर्सनल ओन्ड कंपनी है। इसी के साथ हम देखें तो npr को पहले स्टेट अफिलिएटेड टैग मिला और इसके बाद गवर्नमेंट फंडेड होने का टैग मिला। अब npr ने एक कसम खाई है कि जब तक ये टैग Twitter उनके अकाउंट से नहीं हटा देता तब तक npr कोई ट्वीट नहीं करेगा। इसी तरह से कुछ दिनों पहले Elon Musk ने अमेरिकी समाचार पत्र newyorktimes का ब्लू टिक भी वापस ले लिया था। newyorktimes का कहना था कि वो ब्लू टिक के लिए पैसे नहीं देगा। यहाँ पर newyorktimes को लोगों ने याद दिलाया कि वो अपने पाठकों से हर आर्टिकल को पढ़ने के भी पैसे लेता है। अब आज बीबीसी इस बात से नाराज है कि Twitter ने उसको गवर्नमेंट फंडेड मीडिया कहा है। भाई ये भी सही है, दुनिया को ये बात जाननी चाहिए कि बीबीसी की फ़ंडिंग लोगों के पैसों की वसूली करके होती है। बीबीसी ने खुद पर सरकारी फंडेड होने के आरोप के जवाब में कहा है कि वो इस मामले में Twitter से बात करेगा और इस पूरे मैटर को सुलझाने की कोशिश करेगा। बीबीसी ने अपनी सफाई में कहा कि बीबीसी हमेशा से स्वतंत्र रहा है, हमें लाइसेंस फीस के जरिए सिर्फ ब्रिटेन की पब्लिक फंड देती है। तो ये लाइसेंस फीस असल में क्या है? बीबीसी लोगों से ज़बरदस्ती पैसे वसूलने के लिए लोगों से किस तरह से पैसे लेता है, ये जानना ज़रूरी है। अगर आप ब्रिटेन में रहते हुए यूट्यूब पर बीबीसी देखना चाहते हैं तो आपको इसके पैसे देने पड़ेंगे। इसके लिए हर साल एक लाख से ज़्यादा लोगों पर मुकदमा चलता है। ये ब्रिटेन में टीवी लाइसेंसिंग के कानून का मामला है, जो कि ब्रिटेन में एक क्रिमिनल ऑफेंस है। सामान्य भाषा में ये टीवी लाइसेंसिंग एक किस्म की दादागिरी है, जिसका इस्तेमाल ब्रिटेन की सरकार बीबीसी के लिए लोगों से पैसे वसूलने के लिए करती है। तो बेशक बीबीसी शायद गवर्नमेंट फंडेड मीडिया नहीं है, बल्कि बीबीसी को तो ब्रिटेन की सरकार का लाइसेंस मिल चुका है। यहाँ तक कि बीबीसी के पास ऐसे लोग भी हैं जो लोगों के घरों में घुसकर उनसे लाइसेंस फीस लेते हैं। सवाल यह है कि किस लिए? अगर आप फोन पर यूट्यूब लाइव देखते हैं तो आपसे बीबीसी पेमेंट क्यों लेता है? Twitter पर लोगों ने कटाक्ष करते हुए ये भी सवाल किया है कि जब आप केएफसी का मुर्गा खाने जाते हैं तो क्या मैकडॉनल्ड्स की फीस देते हैं?
इसके अलावा बीबीसी के पहले डायरेक्टर जनरल जॉन रीथ थे, जो कि एक नाजी सपोर्टर थे। बीबीसी के कार्यालय में आज भी उस नाजी की फ़ोटो लगी हुई है और बीबीसी आज भी अपने इस नाजी फाउंडर के सम्मान में हर साल लेक्चर सीरीज भी चलाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।